जब सारे एयरक्राफ्ट्स गिरा दिए जाएंगे, जब सारे जहाज डुबा दिए जाएंगे, जब सारे टैंक्स आगे बढ़ना बंद कर चुके होंगे और जब सारी बड़ी तोपें पीछे कहीं गुम हो जाएगी, तब मेरा हाथ उठेगा अपनी ज़मीन, अपने देश की रक्षा के लिए। मैं देश के लिए चाहे रेगिस्तान हो, चाहे पहाड़ हो या जंगल हो, लड़ूंगा। To the last man, last round and the last drop of my blood, because without me there is no peace, without me there can be no war, and definitely without me there can be no victory, because I am the infantry, the ultimate. जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़ और मैं बात कर रहा था इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की सबसे स्पेशल आर्म्स की, जिसे infantry या फिर पैदल सेना कहा जाता है। ये पैदल सेना ही है जिसने हमको 1947-48 से लेके आज तक किसी भी युद्ध के अंदर कोई बुरी खबर नहीं दी और हमेशा भारत को जीत का स्वाद चखाया, चाहे उसके लिए उसको कितने ही ज़्यादा सेक्रीफाइसेस क्यों न देने पड़े हों। और इसीलिए आज 27 अक्टूबर को infantry raising day पर हम ये वीडियो एक ट्रिब्यूट की तरह अपने आर्म्ड फोर्सेस की infantry के लिए पे कर रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहली बात मैं ये करूंगा आपसे कि आखिर ये infantry day 27 अक्टूबर को ही क्यों मनाया जाता है, क्या खास वजह है। तो जैसे कि हर चीज़ का कुछ इतिहास होता है, तो इस दिन का, इस तारीख का भी कोई एक बहुत खास इतिहास है जिसके चलते ये infantry day 27 अक्टूबर को ही मनाया जाता है। आइए आगे की स्लाइड्स में हम देखें क्या इतिहास है, क्या वो कहानी है जिसके चलते infantry day 27 अक्टूबर को मनाया जाता है। और डेफिनेटली इसी वीडियो में हम infantry को अपना ट्रिब्यूट पे करते हुए शेयर करेंगे एक लड़ाई की कहानी। ये लड़ाई है बैटल ऑफ बड़गाम। ये बैटल ऑफ बड़गाम एक ऐसी लड़ाई थी जो आज़ाद भारत के इतिहास में पहली एक महान लड़ाइयों में से एक थी। और ये आज़ाद भारत की पहली ऐसी लड़ाई थी जिसमें भारत का पहला Param Vir chakra भी आया था, जो major somnath sharma, कुमाऊं रेजिमेंट की चौथी बटालियन के ऑफिसर, उन्हें प्राप्त हुआ था, उन्हें मरणोपरांत प्राप्त हुआ था। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बड़गाम की लड़ाई के बारे में भी बात करेंगे, साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि infantry day 27 अक्टूबर को ही क्यों मनाया जाता है और पहले उसी के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहली चीज़, यहाँ पे आपको दो फोटोग्राफ्स दिखाई दे रहे हैं और ये दो फोटोग्राफ्स की मदद से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि infantry day 27 अक्टूबर को ही क्यों मनाया जाता है। यहाँ पे आप एक नक्शा देख रहे हो जो कि जम्मू कश्मीर का नक्शा है और ये जम्मू कश्मीर का वो नक्शा है जिसमें पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर अलग दिखाया गया है और एक खास वजह से ये कश्मीर का नक्शा मैं आपके सामने लेके आया हूं। दोस्तों, जब हमको आज़ादी मिली थी 15 अगस्त को, तो जैसे कि माउंटबेटन प्लान कहता था कि अलग-अलग प्रिंसली स्टेट्स को यह आज़ादी होगी कि वो अपनी मर्जी से इंडिपेंडेंट रह सकते हैं, तो ज़्यादातर प्रिंसली स्टेट्स तो भारत के साथ जुड़ गए, लेकिन जम्मू कश्मीर एक ऐसा प्रिंसली स्टेट था जो भारत के साथ नहीं जुड़ा और उसने 15 अगस्त 1947 से लेके 24 अक्टूबर, 24 ऑफ अक्टूबर 1947 के बीच में अपना एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस बना के रखा था, लगभग एक डेढ़ महीने के लिए, उससे ज़्यादा नहीं। तो ये पूरा एक बड़ा इलाका हुआ करता था जो कि जम्मू कश्मीर की रियासत हुआ करता था और 15 अगस्त के बाद एक इंडिपेंडेंट कंट्री बन गया था। लेकिन अभी मैं उस डिटेल्स में नहीं जाऊंगा कि पाकिस्तान ने ऐसा क्यों किया, लेकिन कई बार हम बात कर भी चुके हैं उसके बारे में, आप जानते होंगे। पर मैं यहां पे आपको ये बताऊंगा कि 24 अक्टूबर को 1947 में 24 अक्टूबर को पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा मैसिव ऑफेंसिव लॉन्च कर दिया कश्मीर के इलाके के अंदर। क्यों लॉन्च कर दिया मैसिव ऑपरेशन? क्योंकि पाकिस्तान कश्मीर को कैप्चर कर लेना चाहता था, कश्मीर को वो अपना इंटीग्रल पार्ट मानता था। पाकिस्तान का जो ओरिजिनल प्लान बना था उसमें कश्मीर शामिल था उनके हिस्से में, पर वो उनको मिला नहीं क्योंकि कश्मीर के महाराजा हरि सिंह ने डिसाइड किया और कश्मीर की जनता ने भी ये डिसाइड किया कि वो इंडिपेंडेंट रहेंगे। लेकिन जब कश्मीर उनकी झोली में नहीं आया तो उन्होंने फोर्सफुली उसको एक्वायर करने की कोशिश करी और उसी प्रोसेस में उन्होंने एक बड़ा हमला बोल दिया कश्मीर के ऊपर। और जो ये बड़ा हमला कश्मीर के ऊपर पाकिस्तान ने बोल दिया, जिसमें उन्होंने बहुत बड़ी मदद ली ट्राइबल्स की, जो उत्तरी पाकिस्तान में रहने वाले बहुत सारे पश्तून कबीले थे जो नेचुरली बहुत वॉर लाइक होते थे और पाकिस्तान के हिस्से में वो आ गए थे, शामिल हो गए थे। तो पाकिस्तान की फोर्सेस ने उनको भी अपने साथ जोड़ लिया अपने नंबर्स को बहुत ज़्यादा बड़ा करने के लिए। और इस तरह बहुत बड़ी तादाद में इन्होंने जम्मू कश्मीर के ऊपर हमला कर दिया। अब जम्मू कश्मीर की रक्षा करने के लिए सिर्फ जम्मू कश्मीर की स्टेट फोर्सेस थी जो पश्तून कबाइलियों से तो मुकाबला कर सकती थी, लेकिन पाकिस्तान की आर्मी बहुत सोफिस्टिकेटेड आर्मी थी और जम्मू कश्मीर स्टेट फोर्सेस के पास में वो ताकत नहीं थी कि वो पाकिस्तानी आर्मी का मुकाबला कर सके सक्सेसफुली। और इसीलिए एक वक्त ऐसा आया जिसके बाद कश्मीर के महाराजा हरि सिंह को भारत की मदद लेनी पड़ी। भारत ने कश्मीर की मदद के लिए हामी भर दी, लेकिन बदले में कश्मीर को यह सलाह दी कि आपको भारत के साथ जुड़ना चाहिए, जो आपके लिए, आपके लोगों के फ्यूचर के लिए सेफ गार्डिंग होगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होगा जिसमें आप अपने आने वाले वक्त में लोगों को सेव कर सकते हो, वरना इस तरह के हमले पाकिस्तान बार बार आपके ऊपर करता रहेगा और हमेशा हम वक्त पे शायद आपको बचाने ना आ पाए। और इस बात को समझते हुए कश्मीर के महाराजा हरि सिंह ने कश्मीर का विलय भारत के साथ में कर दिया। ये कहानी हम पहले भी कई बार सुन चुके हैं, मैं भी आपको बता चुका हूं, आपने भी कई जगहों से इसको पढ़ा सुना होगा। तो इस तरह से भारत ने मदद के लिए हामी तो भर दी कश्मीर की, लेकिन मदद करें तो कैसे करें? क्योंकि मैं आपको इसी नक्शे के माध्यम से बताना चाहता हूं कि पहले, यानी कि इंडिपेंडेंस के पहले, आजादी के पहले तो ये सब कुछ एक ही था।
आज़ादी के पहले अगर किसी को श्रीनगर जाना होता था या किसी को जम्मू जाना होता था तो उसका रास्ता रावलपिंडी से होके जाता था या फिर सियालकोट से होकर जाता था। सियालकोट का लोकेशन यहाँ पर है। ये जो ब्लैक डॉट हम देख रहे हैं, somewhere around here is Sialkot. तो कश्मीर में जाने के इंडियन सबकॉन्टिनेंट के या पंजाब के मैदानों से जितने भी रास्ते जाते थे सब जाते थे सियालकोट के रास्ते या रावलपिंडी के रास्ते। अब आज़ादी के बाद ये सियालकोट और रावलपिंडी दोनों ही पाकिस्तान के इलाके में आ गया, जिसकी वजह से भारत की तरफ से अगर आप नैरो देखो, भारत की तरफ से जो कश्मीर का अप्रोच है बहुत नैरो अप्रोच है। यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की बॉर्डर्स आ जाती, ये पूरा हिमाचल प्रदेश का इलाका है। हिमाचल प्रदेश के रगेड माउंटेन्स में से आगे बढ़ के कश्मीर की तरफ जाना, पीर पंजाल के पहाड़ों को पैरेलली चलते हुए कश्मीर की तरफ जाना नियर इम्पॉसिबल था, खास तौर पे उस वक्त। तो एक बहुत नैरो अप्रोच बनता था भारत से रेस्ट ऑफ कश्मीर को कनेक्ट करने का, और वो बनता था यहाँ पे पठानकोट, नॉर्थ में पाकिस्तान, पंजाब के नॉर्थ में पठानकोट है, और इसी पठानकोट से उत्तर में आप चलते हुए आ, सांबा सेक्टर में पहुंच जाते हैं, फिर आगे जम्मू में पहुंच जाते हैं। तो ये एक सही रूट हुआ करता था भारत की तरफ से कश्मीर में अप्रोच करने का, जो बहुत नैरो रूट था और अभी बिल्कुल डेवलप्ड नहीं था, क्योंकि आज़ादी के पहले किसी को भी कश्मीर जाना होता था रेस्ट ऑफ द इंडिया से तो वो सियालकोट या रावलपिंडी का ही रूट लेता था। और यहाँ पर ही बहुत मुश्किल हो गई भारत को कि भारत ने कश्मीर की मदद के लिए तो हामी भर दी, लेकिन वो मदद करे कैसे, क्योंकि अभी ये रोड्स डेवलप्ड नहीं थी, इतनी डेवलप्ड नहीं थी रोड्स की यहाँ पे बड़ी मात्रा में सैनिकों की आवाजाही हो सके और बड़ी तादाद में सैनिक कश्मीर के अंदर भारतीय सैनिक दाखिल हो सके और पाकिस्तानियों और पश्तून कबायलियों को आगे बढ़ने से रोके। इसीलिए ये फैसला लिया गया कि जब तक यहाँ पे रोड कंस्ट्रक्शन होगा और यहाँ से कम्युनिकेशन ट्रांसपोर्टेशन एकदम कन्वीनियंट होगा, उससे पहले ही हमको बड़े नंबर्स में ट्रूप्स पहुंचाने होंगे श्रीनगर में। और ये फैसला किया गया कि उन ट्रूप्स को एयरलिफ्ट करके पहुंचाया जाएगा, क्योंकि सड़क के रास्ते तो सारे सियालकोट की तरफ से होके जाते थे, जो आसानी अभी पाकिस्तान को थी। इसीलिए पाकिस्तान ने इसका बड़ा फायदा उठाया और रावलपिंडी और सियालकोट की तरफ से बहुत जोरदार हमला बोला कश्मीर की ओर। और भारतीयों ने इसका ये सॉल्यूशन निकाला कि उन्होंने कहा कि ठीक है, हमारे पास अच्छी रोड्स नहीं है, लेकिन हम सीधे दिल्ली से प्लेन्स को फ्लाई करेंगे और श्रीनगर में अपने ट्रूप्स को एक के बाद एक सॉर्टीज आफ्टर सॉर्टीज फ्लाई करके एयरलिफ्ट करते जाएंगे, एयर ड्रॉप करते जाएंगे, और इस तरह धीरे धीरे हम अपने सैनिकों की तादाद कश्मीर के अंदर बढ़ाना शुरू करेंगे जो श्रीनगर का डिफेंस कर सके, और जहां तक ये कबायली और पाकिस्तानी घुस चुके हैं वहां से उनको पीछे धकेलना भी शुरू करे।
तो पहली बार जो भारतीय सैनिक एयरलिफ्ट करके कश्मीर की धरती पर आए थे और उन्होंने कश्मीर के डिफेंस की शुरुआत करी थी, श्रीनगर के डिफेंस की शुरुआत करी थी, वो तारीख 27 अक्टूबर की थी। और यही वजह है कि 27 अक्टूबर को infantry day मनाया जाता है, क्योंकि यही वो दिन है इतिहास के अंदर 1947 में जब हमारी infantry ने पहली बार हमारे मदरलैंड को डिफेंड करना शुरू किया था। क्योंकि कश्मीर भारत का वैसे भी इंटीग्रली पार्ट रहा है, हिस्टोरिकली, रिलीजियसली, कल्चरली और अब पॉलिटिकली भी भारत का पार्ट हो गया था। कश्मीर के महाराजा हरि सिंह के द्वारा जैसे इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हुए थे। तो अब अपनी मदरलैंड को डिफेंड करने के लिए पहला मिशन जो भारतीय सेना ने, इंडियन infantry ने शुरू किया था, वो 27 अक्टूबर को किया था 1947 में। 24 अक्टूबर 1947 को पाकिस्तान ने हमला किया था and within 3 days Indians responded positively to defend the Srinagar, to defend the Kashmir. और इसीलिए 27 अक्टूबर को infantry day सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। तो ये तो रही बात infantry day क्यों मनाया जाता है, इसी दिन क्यों मनाया जाता है, ये मैंने आपको बताया। लेकिन अब इसी कहानी को हम आगे बढ़ाते हैं कि इसके बाद क्या हुआ, क्या इंडियन ट्रूप्स ने कश्मीर को डिफेंड किया और किया तो कैसे किया, ये कहानी यहीं से आगे बढ़ाते हुए मैं आपको सुनाता हूं और फिर हम पहुंचेंगे बैटल ऑफ बड़गाम की तरफ। अब अगली स्लाइड पे मैं आपको ले चलता हूं और वहां से इस कहानी को मैं आगे बढ़ाता हूं। अगली स्लाइड पे आपको एक नक्शा दिखाई दे रहा है और एक बहुत ही खूबसूरत सा एयरपोर्ट दिखाई दे रहा है। ये जो एयरपोर्ट है, this is Srinagar international airport, जो मेरे हिसाब से जिसका नाम major somnath sharma एयरपोर्ट होना चाहिए, लेकिन फिलहाल इसको श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे आपको एक नक्शा दिखाई दे रहा है। अब मैं आपको पहले नक्शा समझाता हूँ और फिर इस फोटोग्राफ के बारे में बताता हूँ। इस नक्शे में आप देख सकते हो ये है श्रीनगर, दिस इज श्रीनगर, जो कि हम सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर की गर्मियों की राजधानी हुआ करती थी, समर कैपिटल हुआ करती थी और इनफैक्ट जम्मू कश्मीर का सबसे बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर भी हुआ करता था। इसी श्रीनगर के आप बिल्कुल साउथ में देखोगे, साउथ वेस्ट में देखोगे तो आपको बड़गाम दिखाई देगा। यहाँ पे दो आपको नाम दिखेंगे बड़गाम के, एक ये और एक ये। दरअसल बड़गाम गांव यहाँ पे है, ये जो लाल रंग का मार्क दिख रहा है आपको, यहाँ पे बड़गाम का विलेज। ये जो आपको बड़गाम दिखाई दे रहा है ये एयरफील्ड हुआ करती थी जहां पे प्लेन्स लैंड करते थे और इन दोनों के बीच में वो हिस्टोरिक बैटल हुआ था जिसको हम बैटल ऑफ बड़गाम कहते हैं। अब बड़गाम का इंपॉर्टेंस क्या था, देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया है कि सारे ट्रूप्स अभी शुरुआती फेज में इंडिया के जितने भी पहुंच रहे थे कश्मीर को डिफेंड करने के लिए, वो सारे हवा के रास्ते पहुंच रहे थे, एयरलिफ्ट किए जा रहे थे, एयर ड्रॉप किए जा रहे थे। और ये एयर ड्रॉप कहाँ किए जा रहे थे? ये एयर ड्रॉप किए जा रहे थे बड़गाम की एयरफील्ड में। ये जो श्रीनगर से बड़गाम का डिस्टेंस है ये लगभग 12 किलोमीटर का डिस्टेंस है, कोई बहुत लंबा डिस्टेंस नहीं, 12 किलोमीटर का डिस्टेंस है।
आज भी जो ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जिसको एक्चुअली एयरफोर्स ही पूरा रन करती है, ये पूरा एयरफोर्स के कंट्रोल में रहता है, एयरफोर्स इसके सारे फंक्शंस को देखती है। हाँ, सिविल एविएशन का यहाँ पे छोटा सा डिपार्टमेंट है जो कि इंटरनेशनल या नेशनल फ्लाइट्स को कंट्रोल करता है, बाकी ये पूरा एयरपोर्ट एयरफोर्स के कंट्रोल में, इंडियन एयरफोर्स के। तो ये जो श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, यही पहले एक छोटा सा एयर स्ट्राइप हुआ करता था जहां पे एक बार में एक प्लान, प्लेन लैंड कर सकता था, और ये बड़गाम में हुआ करता था जो कि श्रीनगर से 12 किलोमीटर लगभग दक्षिण में सिचुएटेड था। और इसीलिए इसका बड़ा इंपॉर्टेंस था, क्योंकि अभी जितने भी इंडियन ट्रूप्स श्रीनगर में दाखिल होने थे उन्हें यहीं लैंड करना था। अब तो ये बहुत ही खूबसूरत एयरपोर्ट बन गया है, लेकिन उस समय छोटी सी हवाई पट्टी थी और जितने भी इंडियन ट्रूप्स आ रहे थे यहीं पे लैंड करते थे। और यहाँ पे लैंड करने के बाद ये व्हीकल्स का यूज़ करके या पैदल अपनी अपनी जहाँ पे भी इनको ऑर्डर्स दिए जाते थे पहुँचने के, वहाँ पे ये पहुँचते थे। तो जो भी नंबर्स इंक्रीज हो रहे थे कश्मीर के अंदर भारतीय सेना के पाकिस्तानियों से लड़ाई करने के लिए, उसका एक उस समय कह सकते जान था बड़गाम। कि अगर बड़गाम का एयरपोर्ट हमारे हाथ से निकल जाता तो हमारे ट्रूप्स एयर ड्रॉप नहीं हो सकते थे वहां पे, लैंड नहीं हो सकते थे वहां पे। और अगर हमारे ट्रूप्स वहां पे लैंड नहीं हो सकते थे तो इस नक्शे में आपने देख ही लिया था कि सड़क के रास्ते बड़ी संख्या में इंडियन ट्रूप्स को कश्मीर में पहुंचाना नियर इम्पॉसिबल था। तो अब एक ही पॉसिबिलिटी थी कि इंडिया के ट्रूप्स ज्यादा से ज्यादा नंबर्स में कश्मीर में पहुंचे, कि बड़गाम का एयरफील्ड हमारे कब्जे में रहे पूरी तरह से। अब बड़गाम के एयरफील्ड को कब्जे में रखना बहुत जरूरी था और जो लिमिटेड इंडियन ट्रूप्स वहां पे पहुंच चुके थे उन लिमिटेड इंडियन ट्रूप्स ने अपनी अपनी पोजीशंस लेना शुरू कर दी थी। सिख रेजिमेंट की पहली बटालियन ने, ये श्रीनगर है, मैं इस नक्शे को पहले आपको समझा देता हूं एक बार फिर। This is the town of Srinagar. इसी श्रीनगर के ठीक साउथ में 12 किलोमीटर दूर ये एयरफील्ड है जो यहाँ पे मैं मार्क करके अपनी उंगली से आपको बता रहा हूं। This is the airfield जिसका डिफेंस करना बहुत ज्यादा जरूरी था। ये बड़गाम का गांव है जिसके नाम पर ये लड़ाई हुई थी। और इस श्रीनगर से फर्दर आप वेस्ट में चलेंगे तो आप बारामूला पहुंच जाएंगे या गुलमर्ग पहुंच जाएंगे। जहां तक पाकिस्तानी फोर्सेस का और कबायलियों का सवाल है तो एक कबायली और पाकिस्तानी फोर्सेस बारामूला को जीत चुके थे। इन्होंने बारामूला के ऊपर पूरा कब्जा कर लिया था, बारामूला को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया था और अब बारामूला से ये आगे बढ़ रहे थे और आगे बढ़कर इन्हें आना था श्रीनगर। लेकिन सिख रेजिमेंट की पहली बटालियन ने पट्टन नाम की जगह पर एक मजबूत डिफेंसेस बना लिए थे और इसीलिए ये जो रेडर्स थे, जो पाकिस्तानी ट्रूप्स थे, ये आगे तो बढ़ रहे थे लेकिन पट्टन से आगे नहीं बढ़ पा रहे थे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि सिख रेजिमेंट की पहली बटालियन ने यहां पे अपने मजबूत डिफेंसेस बना लिए थे।
तो पाकिस्तानी रेडर्स और पाकिस्तानी फोर्सेस यहाँ से बिल्कुल आगे नहीं बढ़ पा रहे थे। तभी पाकिस्तानियों ने एक योजना बनाई। उनको ये बात समझ में आई कि जितने भी इंडियन ट्रूप्स यहाँ पे आ रहे हैं श्रीनगर को डिफेंड करने के लिए, वो सारे के सारे इंडियन ट्रूप्स एयर ड्रॉप करके आ रहे हैं, लैंड करके आ रहे हैं, एयर लिफ्ट किए जा रहे हैं दिल्ली से और लैंड कर रहे हैं श्रीनगर के अंदर, और इस तरह इंडियंस की तादाद बढ़ती जा रही है। इसीलिए पाकिस्तानियों ने एक प्लान बनाया और उनका प्लान ये था कि पट्टन में सिखों के स्ट्रॉन्ग डिफेंसेस के साथ मुकाबला करके टाइम वेस्ट करने से कोई मतलब नहीं है, क्यों ना यहां से एक मूवमेंट किया जाए सिखों के इस डिफेंसेस को बाईपास करते हुए और सीधा हमला किया जाए बड़गाम के ऊपर। एक बार बड़गाम के ऊपर पाकिस्तानियों ने हमला कर दिया तो वो बड़गाम के एयरफील्ड को भी कैप्चर कर लेंगे, और एक बार बड़गाम की एयरफील्ड पाकिस्तानियों के और रेडर्स के कब्जे में आ गई तो फिर फर्दर कोई भी इंडियन प्लेन वहां पे लैंड नहीं हो पाएगा और इंडियंस का नंबर वहां पे कभी भी बढ़ नहीं पाएगा। जो थोड़े बहुत ट्रूप्स है हमारे वो फंसे रह जाएंगे। साथ ही साथ प्लान ये भी था कि एक बार ये एयरफील्ड कब्जा हो गई तो फिर वहां से श्रीनगर भी 12 किलोमीटर दूर है। तो जो रेडर्स का ऑब्जेक्टिव था, पाकिस्तानियों का ऑब्जेक्टिव था, उन्होंने कहा कि फर्स्ट सिख के डिफेंसेस को पार करके अगर सीधे रास्ते से श्रीनगर नहीं पहुंच पा रहे तो क्यों ना एक बल्ज लिया जाए, एक बाईपास लिया जाए और उस बाईपास से आगे बढ़ते हुए ना सिर्फ बड़गाम की एयरफील्ड को कब्जा किया जाए और फर्दर इंडियन ट्रूप्स को कश्मीर में एंटर होने से रोका जाए, और साथ ही साथ 12 किलोमीटर उत्तर में एक और धावा बोलकर श्रीनगर को भी पूरी तरह से जीत लिया जाए। तो बहुत ही ज़बरदस्त प्लान बनाया था पाकिस्तानीज ने। लेकिन जैसे कि पाकिस्तानीज होते हैं कि वो प्लान बहुत अच्छा बनाते हैं लेकिन एग्जीक्यूशन बहुत अच्छा नहीं कर पाते, और अगर करते भी हैं तो इंडियंस कोई ना कोई हीरोइक बन के इंडिया का उनके सामने आके खड़ा हो जाता है। यहाँ पे भी यही हुआ। अब पाकिस्तान के इस प्लान की भारत को बिल्कुल खबर नहीं थी। भारत की 161st infantry ब्रिगेड यहाँ पे मौजूद थी, जिसके पास में कुछ यूनिट्स थी, जैसे फोर्थ कुमाऊं थी, जैसे फर्स्ट कुमाऊं थी, जैसे फर्स्ट पंजाब थी और एक फर्स्ट सिख थी। सिख रेजिमेंट की पहली बटालियन, पंजाब रेजिमेंट की पहली बटालियन, कुमाऊं रेजिमेंट की पहली बटालियन, कुमाऊं रेजिमेंट की चौथी चौथी बटालियन, ये सारी वो बटालियंस थी जो 161st infantry ब्रिगेड के पास में थी और उसने इन यूनिट्स को अलग-अलग जगह पर डिप्लॉय करके रखा हुआ था, जहां जहां से वो एक्सपेक्ट करते थे कि पाकिस्तानी आगे बढ़ सकते हैं। सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी इंडियंस की नज़र में इसी रास्ते से आगे बढ़ने की थी, इसीलिए मजबूत सिख रेजिमेंट की पहली बटालियन को पट्टन पे लगाया हुआ था कि वो डिफेंड करे, और उन्होंने अपना काम बखूबी अंजाम भी दिया। पंजाब रेजिमेंट की पहली बटालियन को मागम नांग की जगह पे सिचुएटेड करके रखा था, क्योंकि वहां से भी एक अप्रोच बनता था श्रीनगर का।
लेकिन बहुत कम ये किसी ने सोचा था कि इतना दूर बाईपास होकर पाकिस्तानी फोर्सेस आएंगी और यहां से कोई अप्रोच लेगी श्रीनगर के ऊपर हमला करने के लिए। इसीलिए यहां पे कुमाऊं रेजिमेंट की एक कंपनी, कुमाऊं रेजिमेंट की पूरी बटालियन भी नहीं, कुमाऊं रेजिमेंट की एक फोर्थ कुमाऊं की डेल्टा कंपनी यहां पे पेट्रोलिंग के लिए भेजी गई थी। हालांकि उनको पेट्रोलिंग के लिए जब भेजा था तो अच्छे से इक्विप करके भेजा गया था कि हो सकता है आपका आमना सामना रेडर से हो जाए तो मुकाबले की तैयारी रहे। लेकिन ये एक्सपेक्ट नहीं किया गया था कि पाकिस्तान इस तरफ से बहुत ही बड़ा हमला करेगा, फुल फ्लेजेड अटैक करेगा। तो कुमाऊं रेजिमेंट की एक बटालियन यानी कि फर्स्ट कुमाऊं दक्षिण में एयरफील्ड के नज़दीक थी और यहाँ पे बड़गाम गांव के पास में कुमाऊं रेजिमेंट की चौथी बटालियन पेट्रोलिंग कर रही थी। पेट्रोलिंग मतलब कि वहां पे गश्त कर रही थी। काफी समय तक उन्होंने वहां पे गश्त किया, काफी समय तक उन्होंने वहां पे पेट्रोलिंग किया। यहाँ पे फोर्थ कुमाऊं की डेल्टा कंपनी को लीड कर रहे थे major somnath sharma. और काफी देर गश्त करने के बाद उनको किसी भी तरह की कोई संदिग्ध गतिविधि नहीं नजर आई वहां पे, किसी तरह की डाउटफुल एक्टिविटीज वहां पे नजर नहीं आई। So they were preparing to return back from the patrolling. उन्होंने अपने सीओ साहब से बात करी और उनसे बात करके उनसे कहा कि भाई हमें यहाँ पे अब तक कोई ऐसी एक्टिविटी नजर नहीं आई, कोई रेडर्स के सिंबल्स नहीं मिले, निशान नहीं मिले हमको, यहाँ पे एविडेंसेस नहीं मिले, तो वी कैन रिटर्न बैक। और उनको ये परमिशन ग्रांट भी कर दी गई थी। बट जैसे ही वो वापस जाने की तैयारी कर रहे थे, अचानक उन्होंने देखा कि बड़गाम गांव की तरफ से उनके ऊपर धमाकेदार फायर आना शुरू हुआ। और ये फायर भी छोटा मोटा फायर नहीं था, ये कोई असॉल्ट राइफल्स का फायर नहीं था, ये फायर था मॉर्टर्स का फायर। मॉर्टर्स एक ऐसे वेपन होते हैं जो infantry के वेपन होते हैं, छोटी तोप समझ लीजिए आप उसको, एक ऐसी तोप जिसको एक सैनिक अपने हाथ में कैरी करके चल सकता है। infantry का बहुत इंपॉर्टेंट वेपन होता है। आगे बढ़ते हुए infantry अपने दुश्मन के ऊपर लगातार मॉर्टर के शेल्स दागती रहती है, जिससे दुश्मन कमजोर पड़ता जाए और उसके ऊपर हमला करना आसान हो जाए। तो ये मॉर्टर के शेल अचानक आके हिट करना शुरू होते हैं फोर्थ कुमाऊं की डेल्टा कंपनी को, और वो पूरी तरह से हक्के बक्के रह जाते हैं क्योंकि लगभग दिन भर की पेट्रोलिंग में उन्हें किसी तरह की कोई संदिग्ध गतिविधि नजर नहीं आई थी। और इसीलिए फिर वो रेडियो सेट के द्वारा अपने ऑफिसर को मैसेज देते हैं कि वी आर अंडर फायर। तो उनके ऑफिसर उनको इनिशियली कहते हैं कि आप वापस आ सकते हैं, you can fall back because maybe you are not prepared to fight a full fledged war there. लेकिन major somnath sharma बहुत बहादुर थे और बहुत ही मोटिवेटेड थे, और इसीलिए उन्होंने तय किया कि नहीं, अगर अभी हम यहां से पीछे हटे तो ये एयरफील्ड एक्सपोज हो जाएगी, और अगर एक बार एयरफील्ड दुश्मन के कब्जे में आ गई तो फिर उसके बाद हमारे किसी भी आने वाले वक्त में प्लेन्स को एयरफील्ड पे लैंड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। रेडर्स कुछ भी कर सकते हैं, रेडर्स कुछ नहीं तो उस एयरफील्ड को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, उसको ब्लास्ट कर सकते हैं। अगर एयरफील्ड ब्लास्ट हो गई तो कोई प्लेन वहां पे लैंड नहीं कर सकता, खेतों में तो लैंड नहीं कर सकता प्लेन कि केसर के खेतों में प्लेन लैंड कर गया।
इसीलिए major somnath sharma ने इस सिचुएशन की क्रिटिकलिटी को समझ लिया और उन्होंने कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए, जितनी भी जितनी भी ताकत मेरे पास में है, जितना भी आर्म्स और एम्यूनिशन मेरे पास में है, वो सारा यूज करके मैं एयरफील्ड के डिफेंस करने की प्लान करता हूं, तैयारी करता हूं। हो सके तो आप मुझे कोई रीइंफोर्समेंट्स भेज दीजिए, मदद भेज दीजिए, लेकिन तब तक मैं अपने मोर्चे पे डटा रहता हूं। और तब शुरू होती है बड़गाम की वो हिस्टोरिक लड़ाई। आप समझ लीजिए कि फोर्थ कुमाऊं की एक डेल्टा कंपनी थी, एक कंपनी में 120 के आसपास जवान होते, लेकिन ये एक ऐसी कंपनी थी जो कहने के लिए कंपनी थी, लेकिन जवानों की संख्या इसमें 120 से काफी कम थी। लेकिन इनके सामने जो रेडर्स थे और पाकिस्तानीज थे, उनकी संख्या लगभग 700 से 1000 के बीच में थी। तो ऐसा कहा जाता है कि वन इज टू फाइव या वन इज टू सिक्स से आउट नंबर्ड थे major somnath sharma और उनके ऑफिसर्स और मेन, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने मोर्चे को नहीं छोड़ा। और अगला फोटोग्राफ आपको दिखाएगा अगली स्लाइड में कि किस तरह से ये भीषण लड़ाई हुई थी। ये एक इलस्ट्रेशन है जिसमें आप देख रहे हैं कि major somnath sharma अपने सैनिकों को और अपने सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स को मोटिवेट कर रहे हैं और सामने से बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी ट्रूप्स और पाकिस्तानी ट्राइब्समैन हमला कर रहे हैं। इस फोटोग्राफ में एक और चीज आपको नजर आ रही होगी कि major somnath sharma का एक हाथ वुंडेड है, उनका एक हाथ घायल है, जो कि बिल्कुल सही बात है। ये इलस्ट्रेशन एग्जैजरेटेड नहीं है। major somnath sharma जब अपनी यूनिट के साथ में दिल्ली से फ्लाई करके आगे जा रहे थे तो उस समय ही उनका हाथ पूरी तरह से वुंडेड था, लेकिन उस वुंडेड हाथ के साथ भी उन्होंने आगे बढ़ना, यानी कि अपने मेन के साथ, अपनी यूनिट के साथ आगे जाना जरूरी समझा। वो चाहते तो रुक सकते थे, वो चाहते तो कह सकते थे कि मैं पूरी तरह से फिट नहीं हूं, मैं नहीं जाऊंगा इस लड़ाई के लिए, उन्हें कोई रोकता नहीं ऐसा करने से। लेकिन यही तो ऑफिसर लाइक क्वालिटी होती, यही तो मिलिट्री लीडरशिप लाइक क्वालिटी होती है कि जहां पे आपकी जरूरत है, आप चाहे खुद किसी भी हाल में हो, आपको वहां पे होना चाहिए। तो this is kind of sense of responsibility जो एक ऑफिसर लाइक क्वालिटी की हम बात करते हैं। major somnath sharma इस घायल अवस्था में ना सिर्फ लड़ाई के मैदान में जाते हैं, but he found himself in the middle of the action, और वहां पर भी अपने उस टूटे हाथ के साथ में वो पूरी ताकत से अपने सैनिकों को मोटिवेट करते हुए इस लड़ाई को लड़ते हैं, जबकि वो आउट नंबर्ड थे। धीरे धीरे उनका एम्यूनिशन भी खराब हो रहा था, खत्म होता जा रहा था, हालत बहुत खराब थी। उनके कई सैनिक बुरी तरह से घायल हो चुके थे, कई सैनिक वीर गति को प्राप्त हो चुके थे। ऑलरेडी घायल major somnath sharma और ज्यादा घायल हो चुके थे क्योंकि कुछ मॉर्टर शेल्स उनके आसपास फूटे थे, और जब मॉर्टर शेल्स किसी जगह पर ब्लास्ट होते हैं तो उसमें से स्प्लिंटर्स निकलते हैं, और वो स्प्लिंटर्स किसी को डेथ भी कॉज कर सकते हैं, और डेथ ना भी कॉज करे तो बुरी तरह से इंजर्ड कर सकते हैं। तो पूरा कुमाऊं रेजिमेंट की चौथी बटालियन की डेल्टा कंपनी बहुत बुरी तरह से फंस चुकी थी। लेकिन एक काम इन्होंने किया कि दुश्मन को बिल्कुल भी ये लगने नहीं दिया कि वो कमजोर है।
इनफैक्ट उन्होंने इतनी ताकत और बहादुरी के साथ में लड़ाई करी कि दुश्मन डीमोरलाइज हो गया। 700 से 1000 की तादाद में पाकिस्तानी और ट्राइबल्स आए थे इनके ऊपर हमला करके, इनसे इनको रौंद कर आगे बढ़ने के लिए और एयरफील्ड के ऊपर कब्जा जमाने के लिए। लेकिन ये दीवार की तरह अड़ गए वहां पे, जैसे कोई सीसा पिलाई हुई दीवार होती है। और रेडर्स ने लाख कोशिशें कर ली, अपना पूरा एम्यूनेशन इनके ऊपर फायर कर डाला, जितने मॉर्टर शेल्स थे वो इनके ऊपर फायर कर डाले। कैजुअलिटी भी बहुत हुई डेल्टा कंपनी को। major somnath sharma के आखिरी वर्ड्स जो उन्होंने रेडियो सेट पर अपने ऑफिसर को ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स में पहुंचाए थे वो कुछ इस तरह से थे। The enemy is only 50 yards from us. 50 yards is no distance. 50 yards कोई डिस्टेंस नहीं होता बैटलफील्ड के अंदर। The enemy is only 50 yards from us. We are heavily outnumbered. We are under devastating fire. I shall not withdraw an inch, but will fight to our last man and our last round. इनका ये कहना था कि अगर आप हमको रीइंफोर्समेंट पहुंचा सकते हो तो प्लीज पहुंचा दो। लेकिन क्यों? क्योंकि भैया दुश्मन हमसे 50 गज की दूरी पे है, दुश्मन हम पर बहुत हैवी फायर कर रहा है, लेकिन अगर आप हम तक रीइंफोर्समेंट नहीं भी पहुंचा पाओगे तो भी हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। लास्ट मैन लास्ट राउंड तक हम लड़ाई करेंगे, और वो उन्होंने किया। ये आखिरी मैसेज था उनका जो ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स तक पहुंच पाया था। इसके बाद इनसे कोई कांटेक्ट नहीं हो पाया था। मीनवाइल क्या हुआ? मीनवाइल ये हुआ कि जो बचे हुए जवान थे इस डेल्टा कंपनी के, वो बहादुरी से लड़े, या तो बुरी तरह घायल हो गए या फिर वो वीर गति को प्राप्त हुए। major somnath sharma भी वीर गति को प्राप्त हुए। और ये कबायली, पाकिस्तानी कबायली, कम से कम इन लोगों को 300 से 350 की फेटल कैजुअलिटीज हुई थी। यानी कि अगर वो 1000 की तादाद में आए थे तो उनमें से 350 मारे गए थे, और बचे हुए जो 650 के आसपास थे वो 650 के आसपास में से भी 300 से ज्यादा बुरी तरह घायल थे। यानी कबायलियों की हालत ऐसी हो गई कि वो लड़ाई तो जीत गए थे। वैसे ये इंडियन विक्ट्री थी, टैक्टिकली एक इंडियन विक्ट्री थी, लेकिन एक्चुअली ये हुआ था बैटलफील्ड में कि भाई कुमाऊं रेजिमेंट के जितने भी ऑफिसर थे और मेन थे वो या तो बुरी तरह घायल हो गए थे या वो वीर गति को प्राप्त हो गए थे, तो उनकी पोजीशन ओवररन हो जाती है। लेकिन इसका कोई फायदा पाकिस्तानियों को या रेडर्स को नहीं मिलता है, क्योंकि वो खुद भी इतनी बुरी तरह से घायल हो गए थे या उनमें से बहुत सारे मारे गए थे कि अब उनका इस पोजीशन को ओवररन करने का भी कोई मतलब नहीं था, क्योंकि एयरफील्ड को कब्जा करने के लिए जो स्ट्रेंथ चाहिए थी वो स्ट्रेंथ कुमाऊं रेजिमेंट की डेल्टा कंपनी ने डिस्ट्रॉय करके रख दी थी पूरी तरह से। और इसीलिए ये लड़ाई भारत की एक बहुत बड़ी जीत थी।
और इसी लड़ाई के लिए, इसी लड़ाई के लिए major somnath sharma को मरणोपरांत पहला Param Vir chakra मिला। उन्हें सम्मानित किया गया Param Vir chakra से, जो कि 26 जनवरी के समारोह में उनको मिला था। पहला Param Vir chakra जो अनफॉर्चुनेटली मरणोपरांत था। और यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि ये Param Vir chakra की डिजाइन जिन्होंने करी थी, जिनका नाम था श्रीमती सावित्री खानोलकर, जो कि स्विट्जरलैंड के ओरिजिन की एक लेडी थी, जिन्होंने एक indian army के ऑफिसर के साथ में विवाह किया था। भारत आ गई थी, भारतीय हो गई थी, और उन्होंने ही पहले प-, उन्होंने ही भारत के हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड यानी कि Param Vir chakra का डिजाइन बनाया था। श्रीमती सावित्री खानोलकर major somnath sharma की मदर इन लॉ थी। अब ये कोइंसिडेंस कहिए या इंटरेस्टिंग फैक्ट कहिए या एक अनफॉर्चुनेट फैक्ट कहिए कि जिन्होंने Param Vir chakra का डिजाइन किया उन्हीं के दामाद को पहला Param Vir chakra मिला, उन्हें ही पहले Param Vir chakra से सम्मानित किया गया। ये कहानी थी major somnath sharma की, जिन्होंने अपने एग्जाम्पलरी करेज का शोकेस किया और उन्होंने बताया कि infantry क्या होती है। infantry के बारे में और भी बातें मशहूर है। Infantry is the backbone of Indian army, infantry is the queen of the battlefield, an army is as good as its infantry. कई तरह की कहावतें हैं आज की तारीख में जो infantry के लिए कही जाती है, लेकिन बड़गाम की लड़ाई एक क्लासिक एग्जाम्पल है कि किस तरह से भारत की infantry अपने दुश्मनों से लोहा लेती है, चाहे पहाड़ हो, चाहे रेगिस्तान हो, चाहे घने जंगल हो, चाहे दुश्मन हजारों की तादाद में हो और हम मुट्ठी भर हो, लेकिन भारत की infantry कभी पीछे नहीं हटती। क्यों? Because infantry is the ultimate. जय हिंद।